श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, कैसे हो? आशा करते हैं कि आप सब स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। दोस्तों, आज सोमवती अमावस्या है। आज की रात्रि में आप लोगों को नमक का एक छोटा सा प्रयोग करना है। पूज्य गुरुदेव के द्वारा बताया गया बहुत ही अच्छा उपाय है और इस उपाय को करने से आप लोगों को बहुत से कार्यों में आपको सफलता प्राप्त होगी और साथ ही साथ आपके घर के सभी प्रकार की नकारात्मक शक्तियाँ दूर होंगी। आपके घर में माता लक्ष्मी का निवास होगा। इसी के साथ साथ आपको बहुत से लाभ देखने को प्राप्त होंगे। तो दोस्तों, आज रात्रि का जो उपाय है बहुत ही कार्यकारी और बहुत ही अच्छा उपाय है और इस दुर्लभ सहयोग के दौरान आप लोगों को रात्रि में है उपाय करना है। लेकिन अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्द ही चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को एक प्यारा सा लाइक अवश्य करें। हर बार की तरह कमेंट में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम अवश्य लिखें। तो दोस्तों, आज रात्रि में आप लोगों को एक नमक का छोटा सा उपाय करना है, क्योंकि दोस्तों जो नमक होता है, नमक बहुत ही खाने के स्वाद बढ़ाने के साथ साथ बहुत से टोने टोटकों में भी काम में लिया जाता है, बहुत से उपायों में भी काम में लिया जाता है, क्योंकि जो नमक होता है, नमक सभी प्रकार के कार्यों में लिया जाता है। तो दोस्तों, आज रात्रि में आप लोगों को मात्र नमक को इस दिशा में फेंक देना है, आपके घर से सभी प्रकार की बुरी शक्तियों का वास हट जाएगा। तो दोस्तों, आज रात्रि में आप लोगों को मात्र एक मुट्ठी नमक लेना है और उसी के साथ साथ अगर हो सके तो एक फूल वाली लौंग आप लोगों को ले लेनी है और नमक और फूल वाली लौंग को अपने हाथ में लेकर और अपने सिर से और पाँव तक आप लोगों को सात बार निकालनी है और फिर आप लोगों को उसे अपने हाथ में लेकर आपके घर से दक्षिण दिशा में उन्हें भगवान शनिदेव का स्मरण करते हुए फेंक देना है, क्योंकि दोस्तों आज शनि जयंती भी पड़ रही है साथ ही साथ। तो आप लोगों को आज रात्रि में शनिदेव का स्मरण करते हुए ओम शनि शनिचराय नमः का जाप करते हुए उसे फेंक देना है। इससे आपके घर के सभी प्रकार के रोग दूर होंगे, सभी प्रकार की अनर्घ शक्तियाँ आपके घर से दूर चली जाएंगी। तो बहुत ही कारगर उपाय है, अवश्य करें। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें।